नमस्कार, राम राम सा, खम्मा घणी, काई हाल चाल है जीवड़ा थाका। आशा और उम्मीद करूं कि मारा पढ़ाई का सगला शौकीन जीवड़ा बढ़िया है, मस्त है और मजे में है। साथियों, नगर पालिका सफाई कर्मी भर्ती को लेकर हम बातचीत करेंगे। एक जरूरी सूचना आपके लिए लेकर आया हूं। उससे पहले हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं भाई पेपर माफियाओं के बारे में। पेपर लीक मामला, हाईकोर्ट ने लगाई थी रिहाई पर रोक। आरोपी ट्रेनी एसआई पहुंचे सुप्रीम कोर्ट, सुनवाई आज होने वाली है। आप सभी को पता है, जो पैसे देकर फर्जी सब इंस्पेक्टर लगे थे, थानादार लगे थे, एसओजी की टीम ने ट्रेनिंग सेंटर से दबोच लिया और कोर्ट के अंदर पेश किया। कोर्ट ने जमानत भी उनकी खारिज कर दी। अब वो सुप्रीम कोर्ट में जा रहे हैं। एसआई भर्ती 2021 पेपर लीक मामले में 11 ट्रेनी एसआई और एक कांस्टेबल सहित 12 आरोपियों को सशर्त रिहा करने वाले जयपुर मेट्रो द्वितीय की सीएमएम कोर्ट के आदेश पर रोक लगाने वाले हाईकोर्ट के आदेश को आरोपियों ने सुप्रीम कोर्ट में एसएलपी के जरिए चुनौती दी है। तो सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी है। मैं देश की न्यायपालिका पर हम पूरा भरोसा करते हैं और निवेदन करते हैं कि ऐसे आरोपियों को जमानत नहीं दी जाए, ऐसे लोगों को और कड़ा से कड़ा मुकदमा सजाए इनको मिले और जेल की सलाखों के पीछे ही ऐसे लोगों को भेजें, ताकि आगे आने वाले जो आरोपी अपराधी है, यदि इनको जमानत मिल गई तो आगे भी यह धांधलियां, पेपर लीक, फर्जीवाड़ा, भ्रष्टाचार चलता रहेगा, क्योंकि लोगों की हिम्मत और बढ़ जाएगी। तो ऐसे अपराधियों को कड़ी से कड़ी सजा हो, उम्र कैद की सजा हो, जेल की सलाखों के ही पीछे इन्हें भेजे। और इसके अलावा इन्होंने जितनी भी सैलरी वगैरह उठाई है या जो भी इस, ये जो एक कांस्टेबल भी पकड़ा गया है, इसने भी आज तक जितनी सैलरी उठाई है वो ब्याज समेत इसे वापस ली जाए, है ना। जो कलकत्ता हाईकोर्ट ने किया है वही इनके साथ में होना चाहिए राजस्थान में भी, ये हमारी रिक्वेस्ट रहेगी। अब हम बात करते हैं भाई सफाई कर्मी भर्ती को लेकर अनुभव प्रमाण पत्र की पात्रता शर्त का मामला यहाँ पर सामने आया है। आप सभी को पता है साथियों, नगर पालिका सफाई कर्मचारी भर्ती पिछले एक दो साल से अटकी हुई लटकी हुई है और इस भर्ती में बार बार नियमों में बदलाव हो रहे हैं। सबसे बड़ा इसमें रोड़ा बना है भाई अनुभव प्रमाण पत्र, नंबर दो इसमें लॉटरी सिस्टम, प्रैक्टिकल इंटरव्यू, ये तीन चार समस्याएं बहुत बड़ी गंभीर बीमारियां हैं इस भर्ती को लेकर। अब देखो होने वाला क्या है, सफाई कर्मचारी भर्ती मामले में सुनवाई टली, आज होगी। कल सुनवाई होनी थी 25 को, सुनवाई हुई नहीं तो आज होगी। आज भी वैसे चुनाव है, देखते हैं देखे होता है या नहीं होती है, है ना। दूसरे चरण के आज चुनाव भी है। स्थानीय निकायों में चौबीस हजार सात सौ संतानवे पदों पर सफाई कर्मियों की भर्ती में अनुभव प्रमाण पत्र की पात्रता शर्त में भर्ती प्रक्रिया के बीच में किए गए बदलाव को चुनौती देने के मामले में हाईकोर्ट में गुरुवार को सुनवाई शुक्रवार तक के लिए टल गई। आप सभी को पता है इस भर्ती में नियम में बदलाव हुआ था। क्या हुआ था कि जिन्होंने नगरीय निकाय में काम किया है, सक्षम अधिकारी, सरकारी जो अधिकारी है नगरीय निकाय के, उनका अनुभव प्रमाण पत्र मान्य होगा, या फिर जो सरकारी ठेके लेते हैं ठेकेदार, उनका अनुभव प्रमाण पत्र मान्य होगा। उसके बाद में हमने हाईकोर्ट तक बात को पहुंचाया, आप सभी को पता है, सोशल मीडिया पर अलर्ट किया। और मैं सब आप सब युवाओं को धन्यवाद देता हूं कि आप मेरे वीडियो को इतना पसंद करते हो और ज्यादा से ज्यादा इसको सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करते हो, अन्य लोगों तक आप पहुंचाते हो, ताकि अपनी इस चैनल की हर बात आगे विभाग तक पहुंचती है। हमने उस टाइम मामला हाईलाइट किया, भाई भर्ती हम कोर्ट तक ले जाएंगे, कोर्ट तक चली गई। अब कोर्ट फैसला देगा कि भाई सबका अनुभव मान्य होगा या नहीं होगा, ठीक है। और निश्चित रहे आप सभी का अनुभव प्रमाण पत्र मान्य भी होगा, चलेगा भाई। प्रार्थी उदय सिंह यादव, राजेंद्र प्रसाद मीना सहित अन्य याचिका पर जस्टिस समीर जैन की अदालत में सुनवाई होनी थी, लेकिन राज्य सरकार की ओर से पैरवी के लिए किसी के भी उपस्थित नहीं होने पर अदालत ने सुनवाई शुक्रवार को तय की। अधिवक्ता राजेंद्र प्रसाद शर्मा और रामानुज शर्मा ने बताया कि याचिकाओं में 15 मार्च 2024 के अनुभव प्रमाण पत्र की पात्रता शर्तों को चुनौती दी है। इनमें कहा है कि राज्य सरकार की स्थानीय निकायों में 1 मार्च 2024 के विज्ञापन के जरिए निकाली गई सफाई कर्मचारियों की भर्ती में लाखों अभ्यर्थियों ने आवेदन किया, लेकिन भर्ती एजेंसी ने 15 मार्च में शुद्धि पत्र के जरिए अनुभव प्रमाण पत्र पात्रता की शर्तों में बदलाव कर कहा कि भर्ती में वही एक साल का कार्य एक साल का कार्य अनुभव प्रमाण पत्र वैध होगा जो सार्वजनिक मार्ग या सार्वजनिक सीवरेज संबंधी कार्य के लिए नगरीय निकायों के सक्षम अधिकारी या सफाई संवेदक ने जारी किया था, जारी किया हो, जबकि इससे पहले 9 जून 2023 के आदेश में अनुभव प्रमाण पत्र में केंद्र या राज्य सरकार की अर्ध सरकारी संस्था, प्लेसमेंट एजेंसी और संवेदक के एक साल के कार्य अनुभव प्रमाण पत्र को वैध माना था। भर्ती प्रक्रिया के बीच अनुभव प्रमाण पत्र में बदलाव करना गलत है, लिहाजा 9 जून 2023 के अनुभव प्रमाण पत्र की पात्रता शर्तों के अनुसार ही भर्ती करवाई जाए। अब देखो भाई, तभी तो मैं आपको बोलता हूं कि भाई आप घर से बाहर निकलो, अरे न्याय, देश की न्यायपालिका है, कोर्ट है, उसका आप दरवाजा दरवाजा खटखटाओ। यहाँ पर देखो दो तीन जो युवा है जिन्होंने हिम्मत की है, कोर्ट में याचिका दर्ज करवाई है, तो आप इतने लोग हो, आठ दस दस लाख फॉर्म भरे गए, यदि इसमें से सौ विद्यार्थी, सौ स्टूडेंट यदि कोर्ट में याचिका दर्ज करवा देते तो फैसला आपके पक्ष में होता, यह निश्चित है। लेकिन दो चार विद्यार्थी स्टूडेंट है जिन्होंने हिम्मत की है, आप लोग बिल में छुप के बैठ जाते हो, बाहर निकलो, कम से कम हजारों, सौ या हजारों स्टूडेंट बाहर निकल कर आओ, कोर्ट में याचिका दर्ज करो। क्योंकि पहले 9 जून 2023 को नियम था, क्या नियम के अनुसार भर्ती आई थी, विज्ञापन आया था है कि कोई भी सरकारी, अर्ध सरकारी, गैर सरकारी कहीं से भी अनुभव बनाया तो मान्य होगा। बाद में सरकार ने नियम बदल दिए तो युवाओं ने फॉर्म भर दिया, उनका तो पैसा लग गया पांच सौ छह सौ रुपए, इतना टाइम भी बर्बाद हुआ है, तो वो पांच सौ छह सौ रुपए ब्याज समेत गवर्नमेंट दे और हमारा जो दो साल का टाइम खराब हुआ है उसकी मजदूरी दे सरकार।
आज कर्मचारी को बीस तीस हजार सैलरी मिलती है तो उसके अकॉर्डिंग हमें भाई सैलरी दो जो सफाई कर्मी को मिलनी थी। हमारा टाइम खराब हुआ है इस भर्ती के पीछे, फॉर्म भरा, अब आप बोल रहे हो चलेगी नहीं। तो ये सरकार कुल मिलाकर भर्ती नहीं करवाना चाहती है या अपने ही रिश्तेदारों को लगाना चाहती है ताकि ये बड़े स्तर पर अधिकारी धांधली कर सके। क्योंकि अधिकारियों ने सोचा कि हमें ये अधिकारी क्या कर रहे हैं कि जिन्होंने सरकारी संस्था में काम किया है, ठेकेदार के काम किया है, तो इसे नगरीय निकाय के ठेकेदार अपने ही रिश्तेदारों को, जानकारों को फर्जी अनुभव बना के दे रहे हैं, दे दिया सभी को। अब वो लोग क्या करेंगे, वहां पर आएंगे और उनको लगा देंगे। बाकी पब्लिक मरे तो मरे, भाड़ में जाओ, इनको कोई फर्क नहीं पड़ना। लॉटरी उन्हीं की निकालेंगे, ये इन्हीं के हाथ में है पर्ची निकालना, ऐसा तो है नहीं सभी को सामने बिठा के सबके सामने निकालेंगे। तो कुल मिलाकर दुनिया को पागल बनाने का एक सिस्टम इस देश के अंदर चल रहा है। ये आज से नहीं चल रहा साथियों, हजारों सालों से चल रहा है। तो आप लोग बाहर आए भाई, एक बार अपनी आवाज को, मुद्दे को बुलंद करें। अभी तो आचार संहिता है, चुनाव का माहौल है, जैसे ही जो चार पाँच जून तक इसका रिजल्ट आ जाएगा, उसके बाद में निश्चित रहे युवा ताकत जयपुर की सड़कों पर पुनः नजर आएगी। जिस प्रकार से पिछली पेपर माफिया कांग्रेस सरकार को हमारा विरोध झेलना पड़ा था, वो विरोध अब बीजेपी की सरकार को भी झेलना पड़ेगा। तो आप सभी युवा अलर्ट रहें। अपना Study Exam Academy का telegram group और WhatsApp Group है, उसमें आप जुड़ जाएं सभी साथी। मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूं ताकि वहां पर आपको सारी अपडेट और जानकारी मिलती रहेगी। आपका क्या कहना है कमेंट जरूर करें। धन्यवाद साथियों, जय हिंद। और जो भी मेरे युवा साथी है जो इस भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, तो आप आगे प्रैक्टिकल की तैयारी कर रहे हैं और आप क्या चाहते हैं कि भाई भर्ती प्रैक्टिकल से हो, क्योंकि प्रैक्टिकल तो इसमें होना ही होना है, लॉटरी सिस्टम हो या नहीं हो, इंटरव्यू हो या कैसे हो, क्योंकि या सरकारी, गैर सरकारी या कहीं से भी आपने अनुभव बनाया है तो सभी का मान्य हो। इसके बारे में आपकी राय क्या है भाई, आप अपनी राय एक बार कमेंट जरूर करें ताकि आपकी जो बात है, मुद्दा है, वो हम हाईलाइट कर सके सोशल मीडिया पर और आगे सरकार तक हम पहुंचा सके। ठीक है, हाँ, और आपको कोई डाउट है तो भाई आप जरूर एक बार कमेंट कर दे। धन्यवाद साथियों, जय हिंद।